हम उसका कल भी हमने किया था मनन, और हमने अपने रिलेशंस को उससे जोड़ा था। जिस प्रकार की कहा बाहरी दुनिया में आपके हथियार क्या है, पहला सत्य, दूसरा है ज्ञान, तीसरा क्या है दया, चौथा है शांति और पांचवा है क्षमा। यह पांच अस्त्र ऐसे हैं जो आपको बाहर यूज करना है, बाहर की दुनिया के साथ अपने संबंधों जैसे। अब आ जाते हैं एक नए टॉपिक पर कि हमें किसी इंसान को परखना कैसे, how we can check a one person. हमें कोई राइट नहीं, लेकिन हमारे साथ बर्ताव में वह दोस्त के रूप में, रिश्तों के रूप में, चलो आपको, लेकिन बाहरी दुनिया में जो लोग आपसे जुड़े हैं उनसे बर्ताव कैसे करना, उनको हैंडल कैसे लेके चलना। जैसे मानव कार का गैरेज है मानव का, फॉर एग्जाम्पल एक कार आती है कोई, सब कार एक जैसे ही है, वही कार्बोरेटर, वही चार पहिए हैं और वही अलग सी, उसमें कई तकलीफें अलग अलग होती हैं। किसी का डंपर टूट गया, किसी के टायर को वो करना है एनलाइटमेंट, किसी कार्बोरेटर में कच्चा वो, तो ऐसे ही पांच तत्व के शरीर जो हमारे एक जैसे बने, इसमें अलग अलग समस्याएं, दोष है, रोग है। अब दोष और रोग हम कुछ कर नहीं सकते किसी के, उसमें से उसमें के कौन सी चीज लेके चलना, कौन से सुधार करना चलना। तो पहला तो आप किसी भारी तत्व से मिलो, तो चाणक्य जी कहते हैं कि बाहर परखना हो किसी इंसान को तो पहले परखो त्याग। वह आपके लिए कितना त्याग करता, how much he can sacrifice, can he sacrifice his happiness for you. पहली चीज त्याग की भावना, सेक्रीफाइस कौन किसके लिए करता है, कहने को सब सही है। Everybody, I always quote, when you need advice everybody help you, when you need advice everybody help you, but when you need help everybody advise you.
When you need help everybody advise you. आज आपके साथ अपने जीवन में देखो कि आपके विषम परिस्थिति में किसने त्याग, अपनी खुशियों को त्याग के आपके साथ जुड़ा, ऐसे कितने लोग हैं। तो पहला परखने का त्याग की भावना है। दूसरा, उसका चरित्र कैसा है। चरित्र मतलब वह देखिए, मिरर में दिखता है आपका चित्र, वह चित्र मेरा आपके सामने, लेकिन मेरी अंदर दुनिया को झांकेंगे, मेरी बोलचाल में फिर मेरे को आपका मेरा चरित्र दिखेगा। मैं आपके साथ पांच मिनट बैठा हूं, अच्छे कपड़े पहन के, आपको लगा बड़े अच्छे बड़े गुरु हैं। जहां मैंने मुंह का ताला खोला, ज्यादा बातचीत करी, बाहरी दृश्यों को देखकर अपने विचार दिए, कहीं ना कहीं मेरा चरित्र झलक जाएगा, वो भले कोई भी हो। तो ये पावर आप में होना कि किसी के चरित्र को देखकर उसको अपने इसे कितना नजदीक लाना। नजदीक मतलब ये अपना एक बाजू होता ना, पास फटकने नहीं देता था, नहीं जैसे इसको बाजू को बनाए, ऐसे लोगों से दूर रहे जो चरित्रहीन हो, ठीक है, जो आपके प्रति त्याग की भावना बिल्कुल नहीं है, कोई ना कोई स्वार्थ से जुड़े। तो फर्स्ट त्याग। और थर्ड चीज होती है उनके गुण। गुण मतलब कौन से कामों में विचार हैं, कैसे बातचीत कर रहे हैं, कहाँ कर रहे हैं, गुण कैसे विचार, उनके गुण और अवगुण भी कहीं ना कहीं आप देखें। और चौथी है कमाई, उनकी कमाई कहाँ से आ रही है। आज की तारीख में तो हम लोग सिर्फ संपन्नता से आदमी की सफलता आंकते हैं। एक आदमी बीएमडब्ल्यू में उतरा, बड़ी कार में चार कार के हम प्रभावित हो जाएंगे। वो भले कोई माफिया का डान हो, हम लोग हाथ जोड़ने लगेंगे। तो किसी की इज्जत अपने दिल में, किसी की त्याग भावना देखकर करना, किसी के चरित्र को देख के करना, किसी गुण को देख के करना, और किसी की कमाई को देख के करना कि कहां से आ रहा पैसा। बुरा कमाया गया पैसा, ये मेरा दावा है, दस वर्षों से ज्यादा आपके पास नहीं टिकता है। Not more than ten year any wrong earning. आप देख लें, इतिहास उठा के देख लें, आपके जीवन में जो बुरी रिश्वत खोर से अफीम गांजा करके पैसा कमाते हैं, दस साल में जो सन का रोटेशन आपको मैंने बताया था, वह गाड़ी घूम जाती है। निर्धन को क्या चाहिए, जो मैं कहता हूं हमेशा, जिसके पास कुछ नहीं होता उसे अभाव सताता है, जिसके पास थोड़ा कुछ होता उसे भाव सताता है, और जिसके पास सब कुछ होता है उसे स्वभाव सताता है। ये काय का, देखिए, निर्धन को चाहिए धन, मध्यम वर्गीय व्यक्ति को चाहिए इज्जत और उच्च वर्गीय को चाहिए सम्मान। Remember the three word connected with the income. Normal जो who is a beggar person, he need only money from you. And about medium class person, he only expect you just talk with a respect. भाई साहब आप बात तो तमीज से करें। और जो रिचेस्ट पर्सन है, समृद्ध है, उनको चाहिए सम्मान। मैं आया तो क्यों नहीं उठा? वो भले आध्यात्मिक लोग भी हों, आध्यात्मिकता का इतना गुरूर हो जाता है कि वो मैं, मैं चलूं तो तीन जने साथ में चलना, मेरे पास नहीं आने देना। ये तो यह चलचित्र जो है त्याग भावना का, गुणों का, कर्मों का, कमाई का और सोच का, यह चीज जरूर सोचना और यह सोचकर ही उस व्यक्ति को नजदीक में लाना, जब तक उसको दिमाग में रखना। मैं नहीं बोल रहा हूं उससे झगड़ा कर लो, लेकिन दिमाग से दिल में उतारने तक की यात्रा में इन चीजों को चेक जरूर करना। I know you can keep in your mind, I am not saying अगर कोई अच्छी जगह कमाता आपका ना भैया नमस्कार, आपका काम है नमस्कार करना सबको, आपको कोई राइट नहीं बनता किसी कर्मों के जज बनने के लिए, लेकिन इसके साथ साथ उसको दिमाग में रखना, दिल में न बिठाना। दिल तक की यात्रा में चार चीज जरूर चेक करना कि आपके लिए वो कितना समर्पित है, और ऐसा आप भी सोचेंगे कि हम उसके लिए कितना समर्पित है। यह भावना वही ला सकता है जो किसी और के लिए समर्पित हो। स्टिल मैं मानव की बात करूंगा, मानव मुझसे जुड़ा, वो समर्पित भाव उसका ऐसा है कि आज तक मेरी पोस्ट को ट्रांसफर करता है। तो मतलब मेरा ये बोलने का अभिप्राय है कि जुड़ो तो किसी से पूरी तरह से जुड़ो, तो वो जुड़ोगे, पूरा समर्पण करोगे तो आपका काम वो व्यक्ति नहीं करेगा, सिर्फ आपका आस्था और आपका विश्वास करेगा। क्लियर? तो आप बड़े समझदार हो, बहुत बुद्धिजीवी हो, लेकिन कभी ना कभी जिसे हम कहते हैं विनाश काले विपरीत बुद्धि, अपने विवेक का उपयोग करके इन चार बातों का अवश्य आप ध्यान रखो। एक मिनट, अब कौन सी चीज का उपयोग करना और कौन सी चीज का उपयोग नहीं करना। देखिए, वो कहते हैं ज्ञान के बिना इंसान खो जाता है। If you not use your knowledge you will forget the knowledge.
बगैर सेनापति के सेना घूम जाती है, और पत्नी भी अगर पति ना ध्यान दे तो कहीं खो जाती है। तो कहीं आपका अटेंशन है कि नहीं, अपने प्रति ये जरूर चेक करना, आपके नॉलेज का रिवीजन जरूर होना, अपने रिश्तों पे अपना ध्यान जरूर होना। और कई चीज आप ऐसा तो नहीं कि नजदीक होने के बाद भी इग्नोर कर रहे हो, ग्रांटेड ले रहे हो। कई बार ऐसा होता है। और जो मैं तो पति पत्नी के संबंध में बोल देता हूं, दो शब्द चाहिए उसको आपके, कैसी बेटा, बस क्या चल रहा है, बढ़िया, मैं लायक कोई काम। ये तीन चार शब्द पति पत्नी के संबंधों में प्रगाढ़ता बनते हैं। अगर आपने ग्रांटेड ले लिया, अरे मेरी पत्नी काम करती, इसके लिए क्या करना है, इसको मैं कर तो रहा हूं, कमा तो रहा हूं, नहीं, कमाई सभी प्रकार की, और पति नहीं भी कमा रहा, पत्नी भी नहीं कमा रही, घर चल रहा, लेकिन एक दूसरे के गाड़ी बनकर चलो। जैसे एक गाड़ी में हवा कम हो जाती है तो दूसरी गाड़ी में बैलेंस करके चलती है उसको। तो बैलेंस, संतुलन बना के रखो अपने विचारों में, अपनी भावनाओं में और अपनी बुद्धि में। और परखने के लिए लोगों को ये भावना जरूर देखो कि इसमें कितना त्याग है, त्याग की भावना कितनी है, इसका चरित्र कैसा है, इसके गुण कैसे हैं, इसके कर्म कैसे हैं, इसकी कमाई कैसी है, उसके हिसाब से उस इंसान को दिमाग से दिल में बिठाओ। बोर तो नहीं हो रहे? Most of the things you know it, आप सभी लोग ये चीज जानते हैं। अभी मैंने जब बोला त्याग की भावना, कैरेक्टर, आपका चरित्र ऐसा होना चाहिए कि कोई ताकत नहीं किसी की बात करनी, आपकी कमाई मेहनत की, गुण आपके विचार। मैं कहीं देखता हूं मेरे साथ कई लोग ऐसे जुड़े हुए हैं जिनमें ये चारों चीजें मौजूद हैं, चारों चीजें मौजूद हैं। त्याग की भावना भी हो, एक दो व्यक्ति लाइफ में मिल गए ना ऐसे जो अपनी खुशी को आपकी खुशी के पीछे मार सके, उसके चरित्र को देखकर आप अपने में सुधार कर सको, उसके गुणों को देखकर, उसके विचारों को देख के आप अपने विचार बदल सको, और उसके धन अर्जन के तरीकों को देखकर आप अपना धन अर्जन बदल लो, तो जीवन सफल हो गया। ऐसे एक या दो लोग ही काफी हैं आपको लाइफ में, ध्यान रखना। पूरी दुनिया नहीं मिल सकती आपको ना, अलग अलग एक गुण सब में मिल जाएगा। किसी में त्याग की भावना मिल जाएगी, किसी में एक गुण मिलेगा, वो पैसे की भी त्याग की भावना हुई तो उसके बाद दो नंबर की कमाई होगी, तो अपने दो नंबर की कमाई को शुद्ध करने के लिए वो त्याग करेगा।
मैं आपसे बात करता हूँ, जो जिन जिन के नजदीक रह चुका हूँ मैं सब मैं जानता हूँ कि इसमें क्या क्या भावना है, और मैं उस भावना के हिसाब से उसमें अपलिफ्टमेंट कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो चीज मैं सुन रहा हूँ ये अपने ऊपर भी अप्लाई करता हूँ। मेरा पूरा ग्रुप मुझसे निस्वार्थ भाव से जुड़ा है, कोई कंडीशन मेरे साथ में नहीं, किसी का किसी से कोई मैं फोन नहीं लगाऊं कि कोई नहीं आया तो गुरु जी के, not at all. निस्वार्थ भाव से आप जुड़े ही हो। समय समय पर आप में मदद की भावना, किसी की खुशी के लिए त्याग की भावना, यार गुरुजी खुश होंगे चलो ये करते हैं। I still remember one incident, again I am saying again and again, but मेरे को कोई ऑब्जेक्शन नहीं। I was planning in the nineteen, दो हजार उन्नीस में मैंने अट्ठारह में कैलाश मानसरोवर में योग किया था। देखो जो होता है मैं क्लियर बोलता हूँ, जो मैं दो हज़ार उन्नीस में I was planning to go US and fortunately वो इक्कीस तारीख yoga डे वाली बीच में आ रही थी, और कहीं मेरे मुंह से जया को निकल गया, यार जया बेटा मेरी इच्छा है यार कि अब ये क्रूज में योग करना चाहता हूं। I was not expecting and I was not so much financially sound. Simply he managed within four to five days. तो ये चीजें हो सकता है मैं लागू नहीं कर पाऊं, लेकिन जो इसकी फीलिंग्स मेरे प्रति, आपको इसलिए बोला ऐसा नहीं कि मैं आपको कोई कटघरे में खड़ा कर रहा हूं, वो भावनाएं थी, वो कमिट, वो ढूंढने में लग गई वो कि कौन सी क्रूज चलता है कि किस तारीख के बीच में हो, वो परमिशन लेना करना होना ए टू जेड। तो आपके ख्वाबों को साकार करने में एक दो लोग ही काफी है, बाकी भीड़ की जरूरत आपको नहीं है। वो ज्यादा लोग ढूंढो भी मत, बस चप्पल पहन लो, बुद्धि में दिमाग में रखो उनको। वहां उनके लिए जब वक्त आए तो आप भी उसी प्रकार समर्पित हो। मतलब मैं आपसे, मुझे कोई गोने में उन्नीस पे मैंने एक बार बोली, मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था, वहां बेलकर इवेंट की परमिशन ले ली। मैं सोचा था अगर टिकट भी हो जाओ तो इवेंट की परमिशन लेकर क्रूज में कमरा बुक कर दिया। इतने लोग और मेरे साथ जाने वाले तैयार हो गए, दो तीन चार पहले जबरन तैयार करवा दिए, खुद नहीं गई, पांच जने खुद ने अपनी तरफ से कराया, कृष्णा वेणी को हमारे साथ भेज दिया। क्या किसके लिए? गुरुजी खुश हो गए, इसको क्या मिलेगा, मैं क्या दे सकता हूं उसको, सिर्फ ज्ञान के बिना। लेकिन वही एक भावना थी, यह भावना आपके जीवन में किसी रिश्तों के अलावा किसी व्यक्ति के मन में करने के प्रति है ना आपकी।
तो सब वो व्यक्ति में ही दिव्यता मिलेगी, उस व्यक्ति के भावनाओं में, उसके आशीर्वाद में आपको वो ईश्वर मिलेगा। तो सदा ध्यान रखना, जिस जो व्यक्ति आपके साथ आपकी खुशी में त्याग करे, उसके साथ कभी धोखा नहीं करना। जो आदमी सच्चे चरित्र का हो, ये से हमारे लोग तो है नहीं हमारे बीच में आपस में, इतने लोग बारह पंद्रह लोग आते हैं, चौदह पंद्रह लोग आते हैं कभी कभी, लेकिन पर भी मैं तो मुझे फक्र करता हूं, मैं मेरे पास हजारों की टीम नहीं है, पर लेकिन जब भी आता हूँ मेरे पंजाब चेहरे देख के मैं बड़ी खुशी होती है, वेरी फ्रेंकली सेइंग। और अभी मैं नया परिवार बन गया, अब देखो कोई अंतर ही नहीं लग रहा मेरे को। और रियली बता रहा हूँ, सुबह से लेकर शाम तक का समय केवल मैं टेलीफोनिक बात करता हूँ, दो को हील करता हूँ, बाकी मेरा पढ़ने वगैरह में ध्यान रखता हूँ। बस एक खुशी रहती है, साढ़े आठ बजे आके आप लोगों से मिल लेता हूँ। मेरा संडे बेड़ा बेकार करता है, तो संडे में आप लोगों से मिल नहीं पाता हूँ। संडे को सुबह मिल लेता हूँ और शाम को चूंकि घर परिवार जाना करना, बच्चे लोग लेके जाना, वो अलग कर लेते हैं। अब उससे कल संडे था कि परसों संडे था, परसों संडे था, और संडे आइसक्रीम खिलाने ले गया तो बच्चे चलो भैया तुम्हारे साथ चलते, I have to role play role play of father also. तो चाणक्य जो कहते थे, जो उन्होंने विषमताओं से सीखी कि किसी व्यक्ति को चार प्रकार के लोग होते हैं, और कल हम चार प्रकार की बातें भी करेंगे कि किस प्रकार के रोग में किस प्रकार की बातें हैं। पहली बात मैं आपको बता रहा हूं कि आपको अपने हिसाब से जज करना कि किसको बुद्धि में लाना है और किसको दिल में लाना है। तो त्याग की भावना सर्वोपरि देखो, और गुण देखो, चरित्र देखो, और उसके कमाई का सोर्स देखो। एनीबडी वांट टू एडिट? आज के इस ज्ञान में कोई बोलना चाहेगा? अंजू को बोल दिया, फोन करा, अंजू जो अरे गुरु जी आप आ रहो, दौड़ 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 तैयारी कर दी। हाँ चाहिए यार, आपके भाव को कोई मेहनत देके, विचार को देके परिशुद्ध कर दे, बस बहुत बड़ी बात। मैं तो पिक्चर देखने का सपना देखता हूं और आप लोग साकार कर देते हैं। अब आप लोग भी कहेंगे गुरु जी आपकी ब्लेसिंग, वो तो एक्सचेंज चलता रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं गुरु भी अधूरा है बगैर शिष्यों के। बोल बेटा, अंजू का हाथ उठा, बोल।
प्रणाम। मैं ये कह रही थी कि आपने हाँ कर दी आने की, तो वही बहुत बड़ी बात थी हमारे लिए। Thank you.
अब अंजू को हाँ लग रहा है और मेरे को चूंकि शौक है पेशेंट healing का, तो मैंने कहा चलो यार healing करने जाएंगे बस। तो ये यही है, इसको अंधविश्वास मत डालो। सब एक दूसरे के पूरक बने, एक दूसरे की मदद करने को तैयार बैठे। और कभी-कभी आप सोचना, वह मदद आप किसी की कर देते हो ना, और वापस करने का बोलो तो आपकी हिम्मत नहीं होती करने की, और अरे मैं नहीं करूं, तो रीजन क्या है? कोई शक्ति आपको यूज कर रही है। और हर किसी के लिए करने की इच्छा हर किसी की नहीं होती।
जमाना पड़ा है। तो यह चाणक्य की जो वर्ड्स है कि बाहरी दुनिया में रिश्तों को देखो और अपने किसी व्यक्ति को परखने के पहले ये चार बातें जरूर देखो। और चार बातें कल हम एक एक और लेंगे इसके में कि किसी व्यक्ति के अंदर कौन कौन सी बुराई किस प्रकार की होती है, ये भी हम जानेंगे। Chanakya, I appreciate what is his talking, जो भी उसके पॉइंट्स हैं। आज बड़ा मुझे खुश होती है इस बात की कि नरेंद्र मोदी जी ने चाणक्य के मूर्ति को संसद में स्थान दिया। जब दिया, जब भी मेरे को लगा यार इनके बारे में थोड़ा और पढ़ना चाहिए, क्या कारण है मोदी जी ने संसद में स्थान दिया, तो चाहिए उनके बारे में भी जानकारी पूरा सब लोगों तक पहुंचा। और मैं, मुझे मालूम है आप लोग इतने ज्ञानी हो, आप वो मुझसे ज्यादा ज्ञान ले लोगे। मैं तो कुछ छोटे छोटे टॉपिक लेके, क्योंकि ना मैं कोई संस्कृत के श्लोक पढ़ूँगा कि कनक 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 ते ना, जिस प्रकार सोने को तपते हैं उस प्रकार इंसान तपता है, उसी प्रकार इंसान को भी तप तप के बाहर। ये ऐसी बात नहीं करता मैं, आपसे लेमन वाली बात करूंगा, ठीक है। हाँ बेटा जया बोल, अनम्यूट करना तेरे को, होश तो है तू।
नो, स्वयं नहीं guruji, मैं होस्ट नहीं हूँ आज, को होस्ट। प्रणाम guruji. Just to add uh, what uh, Anju ji mentioned, I wanted to mention the same thing. We are just tools, and there's a little anecdote to this. Before मेरे आपकी कनेक्शन होने के पहले आप कहते हैं ना, लाइक कनेक्शंस बन, बनाई गई होती है, किस कारण क्यों हमें मालूम नहीं है। आपके आने के पहले कृष्णवेणी और हम साईं बाबा से प्रे कर रहे थे, उसको क्रूज में जाना था, you know अगले साल तक क्रूज में जाना है। तो बाद में this came in play, like this happened, but before that the prayers were there that we have to go. मुझे आना नहीं हुआ आपके साथ, but you know it all happened is what I am trying to tell, and we were just mediums. I am just medium and Guruji did everything. He gives credit to others always. उन्होंने सर्च किया, उन्होंने प्लान किया, उन्होंने बोला बेटा ऐसे कर सकते हैं क्या, ये है क्या, क्या है। But because it was new, Guruji को यूएस का एक्सपोजर नहीं था तब, राइट? वो पहले बार आ रहे थे, and we had experience being on the cruise, me and my family, so I was able to aid, and we are just like tools. He did everything. He gives the credit often to all.
Just I want to give the message of yoga. किया my God how I use the all transport. मैंने ट्रेन किया, पहाड़ी पे गया, मैं जल में नहीं कर पाया, वह जया माध्यम बन गई, क्योंकि मैं कितना सोच लूं वो कर लूं, लेकिन वो जब तक कोई मीडियम नहीं बनता तब तक नहीं ना। और अभी थॉट आता है, अभी वंदे भारत का प्लान क्या है वो भी होगा। अब बस मुझे मजा है, कुछ काम बोलो वो तैयार है। तो यही भावना, किसी के लिए कुछ करने की भावना विवेक के साथ, remember along with your awareness, अगर आप रखोगे, कोई पूजा पाठ मत करो, कोई तप भी मत करो, जप भी मत करो।
संयमित मन सा कोई तप नहीं। अगर आपका मन संतुलित है तो उससे बड़ा कोई तप नहीं, संतोष से बड़ा कोई सुख नहीं। अविनाश जी की मिसेस का नाम संतोष है, वो अंजू उसको देख रही है संतोष को। वो क्या हो गया, हम लोग के ना वही ना हमारा मन भटकते हैं, हम देख रहे हैं वो पांच तत्व के शरीर से जोड़ रही है उसको। संतोष से बड़ा कोई सुख नहीं और क्रोध से बड़ा कोई रोग नहीं, क्रोध से बड़ा कोई रोग नहीं। ये चाणक्य जी के चार पॉइंट है। तब आप पूजा पाठ करने जा रहे हो, वो भी आपके मन को संतुलित करता है। My dear, पूजा पाठ करके जय श्री राम, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, क्या करते हैं ओम नमः शिवाय? ओम नमः शिवाय आके दिमाग में कोई ज्ञान दे देता है? मन को संतुलित करने का तरीका है। मन को संतुलित करना से बड़ा कोई तप नहीं, क्रोध से बड़ा कोई रोग नहीं, और संतोष से बड़ा कोई सुख नहीं, और दया और त्याग की भावना से बड़ा कोई गुण नहीं।
क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात।
What you can do means already if you are, if Jaya want to do something for me, I want to do something for Avinash, means what? I am doing all with the permission of the divine. God चाहता है कि मैं अविनाश जी की मदद, मैं कौन होता हूं मदद करने वाला जब मेरी सांस ही नहीं चला सकता, बस मुझमें मेरी भावना है। और आपने से कई लोग देखे होंगे कि संचित धन होता है लेकिन उनका कलेजा नहीं होता देने का, कुछ करने का ही नहीं होता, मन ही नहीं होता। तो ये बता रहा हूं, ये बात तो प्रूव हो गई कि देने का भी एक जिगर होना चाहिए। कहते ना, देने का भी एक आर्ट है, आर्ट ऑफ गिविंग भी होना चाहिए। कई लोग कर्जे में आ जाते हैं और देना चालू कर देते हैं, मैं उनको भी रोकता हूं कि नहीं, अपना हाथ जला के हवन नहीं करना। तो हम मन को तप से मन को संयमित करते हैं। हमारे मन अब संयमित कम है अगर हमारा मन वर्तमान में है। अगर क्रोध रहित है तो हमें कोई रोग नहीं, और अगर संतोष है इस बात का, जाही विधि राखे राम ताही विधि रही है, जो परिस्थिति आपकी है अगर आप संतोषी हैं इससे बड़ा कोई सुख नहीं। इसी अब्दुल कलाम साहब कहते थे कि जिसके चेहरे पर मुस्कान हो, he is a successful person for me.
और जिसमें दया की भाव हो, किसी को कुछ करने की इच्छा हो, उससे बड़ा कोई गुण नहीं। तो चंद बातें ऐसी हैं जिसको हम आप पहले से भी जानते थे, हमने भी थोड़ा सा आपको ऐड कर दिया, रिवाइज करेंगे तो कहीं ना कहीं अब इसको ये जीवन जो अपना पंच तत्व का शरीर मिला है, लाइफ मिली है, इसका जस्टिफाई कर पाएंगे। बट ये सभी कंडीशन में अपनी भावनाओं को अपने विवेक पर हावी नहीं होने देना, एक बार ध्यान रखना। इसलिए हम हमेशा कहते हैं, when you are too happy don't make any promise, when you are too happy don't make any promise, when you are in aggression, aggressive, don't speak a single word, and when you are in sad don't take any decision. जब आप बहुत खुश हो किसी से कोई वादा मत करो, जब आप गुस्से में हो एक शब्द मुंह से ना निकालो, और जब आप उदास हो कोई निर्णय मत लो। ये मन की तीन स्थितियां होती हैं, ये तीनों स्थिति में क्या करना ध्यान रखना। बच्चा रहा ये हो गया खुशी खुशी हाँ कर दूंगी, जाओ खुशी पूरी हुई, अरे यार कहाँ हाँ बोल दिया। ये सामान्यतः ऐसा स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन में होता है, वो दान के लिए प्रवोक करते हैं, इनने पांच दिया, क्या करोगे, शरीर सब कुछ यही छोड़ना है, बोलो कितना दोगे, वो हाथ हिला के बोले तीन लाख रुपए। वो घर आके देखती है यार कहाँ तीन लाख दूंगी, वो टेंशन में आ जाती। तो when you are too happy और too in peace don't make any promise. Okay, दान अगर संख्या में दिया जाए तो दान ही नहीं हो। दान का मतलब ही न दा, न जो न दिया जा सके, वो क्वांटिटी से उसको तोड़ लिया तो मतलब सत्यानाश। बट है कुछ वर्ग ऐसा जो तोड़ते हैं, हर प्रकार के लोग होते हैं, हर प्रकार के होते हैं, सबको अपने अपने कार्य करने हैं। ओके, अब आज जो हमने आपसे बोला कथन, इसके बारे में कुछ आपके प्रश्न। कंचन जी दुबई से कुछ पूछना चाहती हैं आप? नहीं। Manju ji, Tina after long time, Tina normal in the US, Neha, Anil Kumar ji blessings, Kalpana blessings. Okay, you got it? जो हाँ बेटा, गॉड ब्लेस यू, खुश हो।
Yes, Guruji. Thank you.
आज हम एक और ध्यान करेंगे नया डीप मेडिटेशन की, क्योंकि आज मैं सभी में इसमें लिखता हूँ चाणक्य के ज्ञान के साथ साथ आपको एक डीप मेडिटेशन की ओर भी ले जाऊं। तो बीस पच्चीस मिनट है, अभी हम गहरे ध्यान पे जाते हैं। और वो जब ध्यान में जाओगे ना तो संयमित मन वाला तप कर रहे हो, मन को ध्यान रखना, मन को एकाग्र करना, मन को संतुलित करना is one type of prayer. दोनों हाथ ऐसे करें, both hand like this, Turn your palm again, थोड़ा घुमाओ। आपकी नीज स्टेबल होना चाहिए, बाकी वो आपकी वेस्ट घूमना है। Until you not feel the pain, और आपको दर्द महसूस नहीं हो जब तक। Your shoulders down, shoulder muscles moving, हाथ भी हिल रहे हैं, थोड़ा थोड़ा दर्द हो रहा है। Relax, both hand on knees. Now 11 breath you have to take. लंबी गहरी श्वास भरना है 11, और मुख से आपको धीरे धीरे छोड़ना है, नाभि पर ध्यान रखते हुए। You have to inhale long breath and exhale by the mouth slowly slowly, attention on navel area. Start. मुख से धीरे धीरे श्वास जाने दें, लंबी गहरी श्वास भरें।
जो भी चल रहा है चलने दे। मन में विचारों का आना जाना बंद हुआ, शरीर स्थिर, श्वासें स्थिर।
No. Take a long deep breath and chant Hari Om with me. लंबी गहरी श्वास भरेंगे हरि ओम चैंटिंग के लिए। हरि ओम।
Now one more time, Hari Om chant, long breath. Hari Om. Last time, take long deep breath. Hari Om.
Become aware of Ganga तट। कभी भी आप जीवन में गंगा नदी के तट पर गए हो, वीडियो में देखा हो, कल्पना करें गंगा नदी का। आज गंगा दशहरा है, आज गंगा नदी का पावन दिन है। नर्मदा और गंगा का संगम हुआ। यही है धरती, यही है गंगा, बदले है गंगा वाले। यही है धरती, यही है गंगा, बदले है गंगा वाले। दिए वचन भुला के, झूठी सौगंध खा के, अपनी आत्मा गिरा के, चले सर को उठा के। दिए वचन भुला के, झूठी सौगंध खा के, अपनी आत्मा गिरा के, चले सर को उठा के। महिमा समझ लो इसकी, सदियां हुई बहते बहते। राम तेरी मुझ पे कृपा हो गई, सीता राम सीता राम जपते।
शिव के शिष्य पे बहने वाली हिंदुस्तान में बहती, शिव के शिष्य पर रहने वाली हिंदुस्तान में बहती, भागीरथ की सच्ची तपस्या मैली कैसे होती। अपने कर्म सुधारो, अपने आचरण संवारो, गर मन होगा चंगा तो कटौती में भी गंगा। अपने कर्म सुधारो, अपने आचरण संवारो, गर मन होगा चंगा तो कटौती में भी गंगा। महिमा समझ लो इसकी, हो महिमा समझ लो इसकी, सदियां हुई बहते बहते, राम तेरी मुझ पे कृपा हो गई, सीता राम सीता राम जपते। किसी को दोष देने के पहले सोचना, आत्मा है एक सच्चा हीरा, काया है एक थैली। आत्मा है एक सच्चा हीरा, काया है एक थैली। हीरे को मत झूठा कहना, देख के मैली थैली। एक और लंबी गहरी श्वास भरे, गंगा नदी का तट का स्मरण करते करते जब भी पूर्णता महसूस हो, अपना समय लेते हुए आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें खोल सकते हैं। You can open your eyes whenever you feel complete. Take a glass of water. Cover by glass.
Feel the in the glass there is a Ganga jal. यह जल के पीने से शरीर का 70% 60% जल शुद्ध हुआ। You are purifying your body, detoxing your body with the help of water. Remove your hand and drink the water. अभी यह जल की शीतलता कितनी आराम देती शरीर को, और यही शीतलता ठंड होने पर तकलीफ देती है। अपने सुख दुख को प्रकृति से जोड़ो। ठंड है गर्मी भी आएगी, दुख है सुख भी आएगा। आज गंगा दशमी का दिन था, हमने गंगा का स्मरण किया। गंगा कहीं नहीं है, वो बहते हुए जल में नहीं है, सॉरी, आप में ही है। शिव ने जटा में गंगा क्यों रखी, कौन बताएगा? वो ब्रह्मांड पूरी धरती बह जाती, उस प्रवाह को उन्होंने अपनी जटा में रोका। इसी प्रकार हमारे परिवार में कोई आने वाली आपदा को हमें महिलाओं को ही रोकना है, ध्यान रखना। इसीलिए महिलाओं के केश बड़े होते हैं। आज एक महिला ही एक घर को संतुलित कर सकती है और वही महिला घर को काट दूर कर सकती है। अभी तक इतिहास है सब महिलाओं से हुआ है, मैं ब्लेम नहीं कर रहा हूं, बट ये आपके हाथ में है। शादी के वक्त महिला तीन फेरे आगे चलती है पुरुष से, क्यों? बस साथ हो गए, डा-, ना डांस कर लिया, जूते छुपा लिए, हो गया। We never know why. पहला, धर्म कर्म के मामलों में तुझसे आगे रहूँगे। अब वो बात तंगी हो जाएगी, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, इसीलिए मेरा ये मानना है कि स्त्रियों के केश बड़े होते हैं, कि स्त्रियों की शक्ति के रूप में शिव के साथ रहते हैं। गंगा दशहरा पर्व की शुभकामना और आज के दिन की शुभकामना और आज के ध्यान की शुभकामना है। सभी लोग खुश रहें, सुखी रहें, समृद्ध रहें, आरोग्य रहें। बोलिए जया जी, क्या बोलना चाहेंगे आप? अनम्यूट कर।
What is Ganga Dashera, Guruji?
There is a day of the, when the Ganga and Narmada both are going to meet.
Okay.
है ना?
Confluence. Okay.
Okay, every day represent one day ना। गंगा दशहरा था, दशमी थी आज, गंगा से जोड़ दी। अब मालूम था ऋषि मुनियों को काम धंधा तो रहेगा नहीं लोगों के पास, क्या जोड़ा भाई आज गंगा दशमी मनाओ, चलो गंगा पे स्नान करने जाओ। अब आज कौन देख रहा है? Because that time everybody live in the forest, गाँव में रहते थे, फसल काट के दिन भर फ्री बैठे रहते, लाइट मोबाइल था नहीं कि व्हाट्सएप बैठ के चला लो, रील देख लो। और ऋषि मुनि पंडित चलो भाई आज गंगा दशमी है, चलो नहाने जाओ आज गंगा, वो गंगा ऐसे अलग अलग बहाने बना लिए गए। पर वो आज के दिन में प्रासंगिक नहीं है। आज हमें हमारे कर्मों पे ध्यान देना है। कलयुग केवल नाम तिहारा, सिर्फ ईश्वर का नाम ले लो ना आप, काफी है। अपने कर्मों पे ध्यान दो, खुश रहे, सुखी रहे, समृद्ध रहे, आरोग्य रहे, प्रसन्न रहे। You all in my prayer, take care of yourself, take care of your smile.